नमस्ते दोस्तों, मैं आज आपको बाज यानी ईगल के बारे में कुछ बातें बताऊँगा। जनरली ईगल की उम्र 70 टू 75 इयर्स इतनी होती है, लेकिन जब वो 40 साल के नज़दीक आते हैं तब वो थोड़े कमज़ोर होते हैं, उनके पंजे थोड़े वीक हो जाते हैं, उसके नाखून वो कमज़ोर हो जाते हैं, उसकी चोंच वो बेंड हो जाती है और उनके पंख वो थोड़े-थोड़े पुराने होने के कारण वो शरीर को चिपक जाते हैं और इसलिए वो बहुत लिमिटेड उड़ान भर सकता है। तो इस वक्त उसके पास दो पर्याय होते हैं। पहला तो आसान होता है कि इसे एक्सेप्ट कर ले और भूखा रह के मर जाए, और दूसरा पर्याय ये थोड़ा दर्द सहन करने का होता है, लेकिन वो दूसरा पर्याय चुनता है। ये पर्याय क्या होता है? तो इसमें वो उसके चोंच से उसके जो पंख है वो उखाड़ने लगता है, बहुत दर्द होता है उसमें, वो उखाड़ता है। फिर उसके जो नाखून होते हैं वो भी चोंच से या पत्थर को मार मार के वो तोड़ देता है, उखाड़ देता है। और उसके बाद उसकी जो चोंच रहती है वो भी पत्थर पर मार मार कर तोड़ देता है। कुछ दिनों के बाद उसे नए पंख आते हैं। ये बहुत उसे दर्द सहन करना पड़ता है, लेकिन वो करता है। कुछ दिनों के बाद उसे नए पंख आते हैं, नए नाखून आते हैं, नई चोंच आती है और वो नए पंख के साथ वापस जबरदस्त पहले जैसे उड़ान भर सकता है और अपनी जिंदगी वापस आगे के 30-35 साल गुजारता है। तो दोस्तों, कभी-कभी हमारे जिंदगी में दो पर्याय होते हैं। एक पर्याय बहुत ही कठिन होता है, लेकिन वो हमारे फ्यूचर के लिए अच्छा होता है। उसमें दर्द होता है, लेकिन वो पर्याय हमें चूज करना चाहिए। और ये सिर्फ ईगल के बारे में नहीं, हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होती है, सोशल ऑर्गेनाइजेशन होती है, इसमें भी हमें कुछ सालों के बाद बदलना होता है। ये कंटिन्यू प्रोसेस होती है। ये हमें दर्द भरा लगता है, लेकिन ये चेंज करने पड़ते हैं। कुछ पुराने थॉट्स होते हैं, वो हमें बदलने पड़ेंगे।
हम जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, हर साल नए नए सॉफ्टवेयर, नए नए इक्विपमेंट हमें लेने पड़ेंगे, खुद को upgrade करना पड़ेगा। हम देखते हैं मेडिकल साइंस हो, ऑटोमोबाइल हो, ऑफिस स्टेशनरी हो, कंप्यूटर हो, मोबाइल हो, हर इसमें नई नई बातें आती है और पुरानी छोड़ के हमें नई लेनी पड़ेगी। पहले तो हम जो <clears throat> हमारे लेजर रहते हैं उसमें हम सब लिखते थे हमारा हिसाब किताब, जिसे हम खतावनी कहते हैं। लेकिन उसके बाद ईआरपी आया, एसएपी आया, ये नए नए सॉफ्टवेयर आ रहे हैं, तो इसे हमें upgrade करना पड़ेगा, हमें खुद को upgrade करना पड़ेगा। और ऐसा अगर हम करते हैं तो ही हम वापस नई नई उड़ान ले सकते हैं। Thank you very much, have a nice day.